प्रदेश सरकार द्वरा जनपतवासियों को नया सवीरा प्रोजेक्ट के तहथ रामगर्ताल में जनपतवासि अब क्रूच का आनन्द ले सकेंगे। अभी तक रामगर्ताल में छोटे बोट के माध्यम से लोग नौकायन का आनन्द उठा रहे थे। अब क्रूज का सवार होकर लोग भरपूर मनरंजन के साथ नौकायन का भी आनद उठा पाएंगे बता दे कि विकट 6 मार से क्रूज का निर्मार कार चल रहा है लगवग 50 पतसत कार भी पूरा हो चुका है शेश कार निर्धार समय पर पूरा कर लिया चाएगा जिससे यहां के वासी जल से जल क्रूज का अनद ले सकेंगे और परेटर को भी बढ़ावा मिलेगा इस समन में मीडिया कर्में से बात करते है प्रोप्राइटर राजन राय ने बताया नया से वेरा महराज जी मानिमुकर्ण्ति जी और मानी पर्धांप्र्ण्ति जी के सोजरणे से न्या से वेरा राम गरताल में एक प्रजेक्ट दिया गया है बड़ी बोट बड़ी जहाज और जो बड़ी वैसल जो होती है वह नहीं चल सकती है इस मित्या को हम लोग खतम कर रहे हैं और एक बड़ा प्रजेक्ट यह बन रहा है यह 100 फिट लंबा और 25 फिट चौड़ा 1500 सीट का यह पैसेंजर वेसल लेगा जिसमें खाने पीने की और सारी बस्तवे रहेगी और मरणजन की सारी सुक्सुदा रहेगी चोटे चोटे इवेंट फंक्शन करेंगे हम लोग मेरेज पार्टी करेंगे लोग बर्डेस एलिवेशन करेंगे लोग अपना दो घंटा आप जो इसके लिए आपको गोवा या मुंबई या कलकता ही जाना पड़ता था इसके अलावा पूरे भारत में कहीं आपको इसके लिए ये चीज नहीं मिल पाएगी जो कि हम लोग यहां गोरफुर में दे रहे हैं कम पैसे में अपने समय को बचार देखते हुए आप यहां पे मस्ती करेंगे और रामगरताल का पैरेटन का एक केंदर बनने जा रहा है और गोरफुर विकास फादिकर और मानी मुकमंत्री जिसमें हमारा बहुत सयोग कर रहे है हमारी कमपनी का हमारी कमपनी गोवा की S4 Engineering कमपनी है यह गोवा में S2 वैसल बनाते हैं लोग यह हमारी जिए टीम हमारी है यह प्रोजक कितने का है और मुकमंत्री योगी आदित तनात का इसमें कितना सयोग है मुकमंत्री जी पूरा सयोग पुरे आसिरवा से बनी रहा है वैसल और यह प्रजेक्ट बहुत लंबा है लगबख हम लोग 6 मेने से बना रहा है और अभी 3-4 मेने और लगेंगे बनाने में और बहुत सारी चीजे इसमें है